नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आरके क्लासेस में। दोस्तों अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं संसद टॉपिक को पढ़ेंगे, और यदि आप इस लेक्चर को पूरा देखते हैं तो निश्चित ही आपका अच्छे से रिवाइज होगा, और यदि चीज़ें अगर आपको याद नहीं है तो आप याद करके ही जाएंगे। तो इसे पूरा देखें। इस लेक्चर का पीडीएफ जो है हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा, जिसका कि लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ। शुरू करने से पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, पास वाले बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक। हमारा टॉपिक है संसद। संसद देखिए, संसद के तीन अंग हैं, राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा। बात करें संसद का तो संसद का प्रावधान देखिए अनुच्छेद 79 में ध्यान रखना है। संसद का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद उनासी, 79। आर्टिकल 79 क्या कहता है कि भारत में एक संसद होगी जिसका गठन राष्ट्रपति, लोकसभा तथा राज्यसभा से मिलकर होगा। कई दफ़ा ये सवाल हमसे पूछा जा चुका है कि संसद में शामिल होते हैं, तो ध्यान रखना है राष्ट्रपति, लोकसभा तथा राज्यसभा, इन तीनों को मिलाकर संसद बनता है और इसका प्रावधान अनु-, अनुच्छेद 79 आर्टिकल 79 में है। कहता है कि राष्ट्रपति संसद का सदस्य नहीं होता। ध्यान रखना है इस बात को, राष्ट्रपति संसद का सदस्य नहीं होता है, लेकिन वह संसद का अंग होता है, ध्यान रखना है। लोकसभा तथा राज्यसभा द्वारा पारित विधेयक राष्ट्रपति की सहमति से ही अधिनियम बनता है। इस चीज़ को जरूर ध्यान में रखें। संसद में दो सदन होते हैं, एक तो हो गया लोकसभा, एक राज्यसभा। बात करें लोकसभा की तो देखिए इसे प्रथम सदन, निम्न सदन, अस्थायी सदन, लोकप्रिय सदन, इन सभी नामों से जाना जाता है। वहीं अगर राज्यसभा की बात करें तो इसे द्वितीय सदन, उच्च सदन, अस्थायी सदन, अनुभवी सदन कहा जाता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि अगर हमसे पूछ ले कि अनुभवी सदन किसे कहते हैं तो राज्यसभा को। क्लियर है। अब लोकसभा राज्यसभा में डिफरेंस करते हुए हम लोग इसको याद कर लेंगे। लोकसभा का प्रावधान अनुच्छेद 81 में है। क्लियर है, अनुच्छेद 81 में। संसद का प्रावधान 79 में था। लोकसभा का प्रावधान अनुच्छेद 81 में है। वहीं राज्यसभा का प्रावधान अनुच्छेद 80 में है। क्लियर है।
लोकसभा इक्यासी, राज्यसभा अस्सी। एक आप ऐसे कोडवर्ड याद रख लें। बात करें लोकसभा के गठन की तो देखिए सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ बावन को हुआ था। कब? सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। वहीं राज्यसभा के गठन की बात करें तो तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन, तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन। प्रथम बैठक देखिए दोनों का एक ही दिन हुआ है, तेरह मई उन्नीस सौ बावन को। बात करें ये लोकसभा को नाम लोकसभा दिया गया था उन्नीस सौ चौवन में, चौदह मई उन्नीस सौ चौवन को इसे नाम दे दिया गया लोकसभा। बात करें लोकसभा में अधिकतम सदस्य की तो 550, वहीं राज्यसभा में 250। क्लियर है। लोकसभा में वर्तमान सदस्य की अगर बात करें तो 543 सदस्य हैं, जिनमें कि 524 जो हैं ये राज्यों से आते हैं और 19 केंद्र शासित प्रदेश से आते हैं। क्लियर है। लोकसभा में अधिकतम सदस्य 550, वर्तमान में 543, 524 राज्यों से, 19 केंद्र शासित प्रदेश से। इस चीज़ को ध्यान में जरूर रखें। वहीं अगर राज्यसभा की बात करें तो अधिकतम सदस्य 250, वर्तमान में 245, जिसमें कि 225 सदस्य राज्यों से, 8 केंद्र शासित प्रदेश से और 12 सदस्य राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत। क्लियर है। आगे देखते हैं। कहता है आरक्षण की अगर बात करें, लोकसभा इधर है, ये राज्यसभा है, तो अनुच्छेद 330 के अंतर्गत बहुत इंपॉर्टेंट है, कई दफ़ा एग्जाम में पूछा गया है तो ध्यान रखना है। अनुच्छेद 330 के अंतर्गत अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया है लोकसभा में। वर्तमान में एससी हेतु चौरासी सीट तथा एससी के लिए, एसटी के लिए 47 सीट आरक्षित की गई है। इन चीज़ों को आप ज़रूर ध्यान में रखें। और ये जो आरक्षण दिया गया है अनुच्छेद 330 के अंतर्गत। वहीं अगर राज्यसभा की बात करें तो ध्यान रखिए, ये सवाल पूछा गया है, राज्यसभा में आरक्षण का कोई भी उपबंध नहीं किया गया है। क्लियर है। बात करें दोनों के निर्वाचन की तो देखिए लोकसभा का जो निर्वाचन होता है वयस्क मताधिकार के आधार पर होता है, जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से, डायरेक्ट हम लोग इसमें डायरेक्ट वोट कर देते हैं। वहीं राज्यसभा के निर्वाचन की बात करें तो इसमें कहता है कि अप्रत्यक्ष रूप से, अप्रत्यक्ष रूप से राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा इनका चुनाव होता है। जैसे कि यहाँ पर हम लोग डायरेक्ट जो है एम एल एस को चुन लिए, एम पीज़ को चुन लिए, और फिर जो है ये जिन्हें हमने चुना वे लोग इन्हें जो है चुनते हैं, तो इनडायरेक्टली जो है कह सकते हैं। योग्यता की अगर बात करें लोकसभा की, तो भारत का नागरिक हो, 25 वर्ष या उससे अधिक उम्र का हो, संसद के द्वारा विधि के माध्यम से जो निर्धारित योग्यताएं हैं उसको पूरा करता हो। राज्यसभा में भी सेम चीज़ है, सिर्फ एज का डिफरेंस है, ध्यान रखिएगा। राज्यसभा सदस्य होने हेतु न्यूनतम जो है 30 वर्ष है। कार्यकाल की अगर बात करें तो लोकसभा का कार्यकाल 5 वर्ष का होता है, परंतु इससे पहले भी इसे विघटित किया जा सकता है, ध्यान रखना है। अगर राज्यसभा की अगर बात करें तो इसका कार्यकाल 6 वर्ष का होता है, लेकिन एक तिहाई सदस्य प्रति दूसरे वर्ष में पदमुक्त हो जाते हैं। शपथ की अगर बात करें तो देखिए लोकसभा के जो सदस्य होते हैं उन्हें शपथ राष्ट्रपति या राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त व्यक्ति के माध्यम से दिलाई जाती है और सेम प्रोसेस राज्यसभा में भी है। कोरम या गणपूर्ति की बात करें तो सदन की कुल संख्या का एक बटा दस ये होता है कोरम, ठीक है। और यहाँ भी वही है, सदन की कुल सदस्य संख्या का एक बटा दस। बात करेंगे दोनों के विघटन की, तो देखिए लोकसभा का विघटन जो है अनुच्छेद 85 के अंतर्गत राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, विघटन किस अनुच्छेद के द्वारा किया जाता है, तो ध्यान रखिए 85 के द्वारा। वहीं अगर राज्यसभा के विघटन की बात करें तो ये कभी भी विघटित नहीं होती, क्योंकि एक स्थायी सदन है जिसका विघटन नहीं किया जा सकता है। कहता है कि पीठासीन अध्यक्ष तथा अधिकारी उपाध्यक्ष, और ये है सभापति तथा उपसभापति। लोकसभा की अगर बात करें तो कहता है इनका चयन लोकसभा के सभी सदस्यों के द्वारा आपस में किया जाता है। अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष दोनों एक दूसरे को अपना त्यागपत्र सौंपते हैं। लोकसभा अध्यक्ष की कोई शपथ नहीं होती है, ध्यान रखिएगा, सवाल पूछा गया है, लोकसभा अध्यक्ष की कोई शपथ नहीं होती, वह केवल लोकसभा सदस्य के नाते शपथ ग्रहण करता है, अलग से अध्यक्ष के लिए कोई शपथ नहीं है। वहीं अगर राज्यसभा की बात करें तो कहता है कि भारत का जो उपराष्ट्रपति होगा वह राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, ध्यान रखना इस बात को। उपसभापति की अगर बात करें तो उसका चयन जो है सभी सदस्यों के द्वारा आपस में से कर लिया जाता है। उपसभापति अपना त्यागपत्र सभापति को सौंपता है, जबकि सभापति जो कि उपराष्ट्रपति है वह अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को सौंपता है। इन चीज़ों को जरूर ध्यान में रखें।
बात करेंगे दोनों सदनों की शक्तियों की, तो पहली शक्ति है विधायी शक्ति। क्या कहता है देख लेते हैं। संसद का मुख्य कार्य विधि का निर्माण करना है तथा कानून निर्माण संबंधी किसी भी विधेयक को संसद के किसी भी सदन में प्रस्तावित किया जा सकता है। क्लियर है। कहता है लोकसभा में रखे गए विषयों पर प्रारंभ में मतदान लोकसभा अध्यक्ष का प्रयोग नहीं करता। लोक जो विधेयक मान लेते हैं लोकसभा में कुछ रखा गया है तो उस पर जो लोकसभा अध्यक्ष होता है वो वोट नहीं करता है। लेकिन जब कभी टाई हो जाए, मत बराबर हो जाए, ऐसी स्थिति में अध्यक्ष जो है अपने निर्णायक मत का प्रयोग करता है। क्लियर है, ध्यान में रखें। कहता है लोकसभा द्वारा पारित साधारण विधेयक को राज्यसभा के द्वारा अधिकतम छः माह के लिए रोका जा सकता है। जैसे कि लोकसभा ने कोई विधेयक पारित किया, राज्यसभा उसे मैक्सिमम छः महीने तक रोक सकती है। इसके बाद अगर भी मान लेते हैं कि वो पास नहीं होता है तो दोनों सदनों में गतिरोध की स्थिति में राष्ट्रपति के द्वारा अनुच्छेद 108 बहुत इंपॉर्टेंट है, अनुच्छेद 108 के अंतर्गत संयुक्त बैठक बुलाई जाती है। ध्यान रखिएगा किस अनुच्छेद के तहत संयुक्त बैठक बुलाई जाती है, अनुच्छेद 108 के अंतर्गत। और ये संयुक्त बैठक अब तक तीन बार बुलाया जा चुका है। 1961 दहेज निषेध विधेयक, 1978 बैंकिंग सेवा अधिनियम और 2002 आतंकवाद निवारक अधिनियम पोटा। इन तीन बार ये संयुक्त अधिवेशन, संयुक्त बैठक बुलाई गई है, जो कि राष्ट्रपति के द्वारा अनुच्छेद 108 के तहत बुलाई जाती है। ध्यान रखिए। कहता है कि लोकसभा के कार्यकाल को एक वर्ष में एक बार में एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है। बयालीसवें संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा लोकसभा के कार्यकाल को पाँच से बढ़ाकर छः वर्ष किया गया, लेकिन फिर से चौवालीसवें संशोधन 1978 के द्वारा इसे पाँच वर्ष कर दिया गया था। ये दोनों बात आपको ध्यान रखना क्योंकि ये दोनों पूछा हुआ है। बयालीसवां संशोधन के तहत हमने क्या किया, पाँच से छः कर दिया, फिर चौवालीस के तहत हम लोगों ने क्या किया, छः से पाँच कर दिया। ध्यान रखना है। आगे कहता है कि संयुक्त बैठक में जो संयुक्त बैठक बुलाई जाती है राष्ट्रपति के द्वारा अनुच्छेद 108 के तहत साधारण बहुमत के माध्यम से निर्णय होता है, इसलिए ऐसे में लोकसभा का पलड़ा भारी रहता है।
बात करें कार्यपालिका शक्ति की तो देखिए कहता है कि मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से केवल लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। ठीक है, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं और मंत्रिपरिषद के विरुद्ध जो है अविश्वास प्रस्ताव केवल लोकसभा में ही लाया जा सकता है। ध्यान रखिएगा, अविश्वास प्रस्ताव कहाँ लाया जा सकता है? तो केवल लोकसभा। राज्यसभा की बात करें तो कहता है कार्यपालिका के क्षेत्र में राज्यसभा की स्थिति लोकसभा की तुलना में कमजोर होती है। क्यों? मंत्रिपरिषद राज्यसभा के प्रति उत्तरदायी नहीं होता है। ये बड़ा डिफरेंस है। वो लोकसभा के प्रति मंत्रिपरिषद उत्तरदायी है लेकिन राज्यसभा के प्रति एकदम नहीं है। कहता है राज्यसभा को मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने का अधिकार भी प्राप्त नहीं है। तो ध्यान रखिएगा, जो अविश्वास प्रस्ताव है केवल कहाँ ला सकते हैं? लोकसभा में। बात करें वित्तीय शक्ति की तो क्या कहता है देख लीजिए, समस्त धन विधेयक तथा बजट केवल लोकसभा में ही रखे जाते हैं और राज्यसभा को लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक को केवल चौदह दिन तक रोकने का अधिकार है। धन विधेयक वाला केवल यह चौदह दिन रोक सकता है, जबकि साधारण विधेयक को राज्यसभा केवल छह माह तक रोक सकता है। बात करें संविधान संशोधन की शक्ति की तो कहता है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत संविधान में संशोधन की शक्ति संसद में निहित की गई है तथा संविधान संशोधन विधेयक सदन के संसद के किसी भी सदन में प्रस्तावित किया जा सकता है। संशोधन की बात करें तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ आपको ध्यान में रखना है। कहता है कि संविधान में संशोधन का जो विधेयक है ये किसी भी सदन में प्रस्तावित किया जा सकता है और संशोधन के मामले में दोनों सदनों को बराबर का अधिकार है। कहता है लोकसभा द्वारा पारित संविधान संशोधन विधेयक पर यदि राज्यसभा असहमत है तो वह विधेयक समाप्त हो जाता है। अर्थात संविधान संशोधन विधेयक पर संयुक्त बैठक का उपबंध नहीं किया गया है। ये स्थिति आपको ध्यान में रखनी है, क्योंकि हम लोगों ने अभी देखा कि जब कोई साधारण विधेयक आएगा, साधारण विधेयक आता है तो राज्यसभा उसको छः माह तक रोकती है, या दोनों में अगर गतिरोध उत्पन्न हो रहा है तो 108 के तहत क्या करते हैं हम लोग, संयुक्त बैठक बुला लेते हैं। तीन बार अभी तक हम लोगों ने बुलाया है, ध्यान रखना है। ठीक है, धन विधेयक की बात जब हम लोगों ने की थी, धन विधेयक जब हम लोगों ने पढ़ा था तो हम लोगों ने देखा था इसे राज्यसभा केवल चौदह दिन तक रोक सकती है, उसके बाद ये स्वतः ही पारित हो जाता है। लेकिन तीन सौ अड़सठ के तहत अगर हम लोग संशोधन की बात करेंगे तो कहता है कि यदि जो विधेयक लाया गया है, राज्यसभा अगर इससे सहमत नहीं होती है तो विधेयक ही समाप्त हो जाता है और ऐसे में हम लोग संयुक्त बैठक नहीं बुला सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि संविधान संशोधन के मामले पर संयुक्त बैठक नहीं बुलाया जा सकता है। बात करें विशिष्ट शक्तियों की तो क्या है देख लीजिए। कहता है कि धन विधेयक का निर्धारण लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है। क्लियर है, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्धारण कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। संयुक्त बैठक की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा तथा उसकी अनुपस्थिति में लोकसभा उपाध्यक्ष के द्वारा की जाती है। इसको आप ध्यान में रखें। संयुक्त जो बैठक है ये बुलाते हैं राष्ट्रपति 108 के तहत, ठीक है, लेकिन इस बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। अब आपको कमेंट करके बताना है कि संयुक्त बैठक का प्रावधान कहाँ से लिया गया है। आगे देखिए, ये तो विशिष्ट शक्ति हुई लोकसभा की। राज्यसभा की अगर विशिष्ट शक्ति की बात करें तो कहता है अनुच्छेद 67 67 के अंतर्गत उपराष्ट्रपति को उसके पद से हटाने का संकल्प पहले राज्यसभा में ही प्रस्तावित किया जा सकता है। <coughs> मतलब अगर उपराष्ट्रपति महोदय को हटाना है तो उसके लिए आप स्टार्टिंग जो कर सकते हैं वो राज्यसभा से ही कर सकते हैं। क्लियर है। आगे कहता है अनुच्छेद दो सौ उनचास के अंतर्गत राज्यसभा राज्य सूची के किसी भी विषय को राष्ट्रीय महत्व का घोषित कर उस पर कानून बना सकती है। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बार पूछा गया है, ध्यान रखना है कि राज्य सूची का कोई विषय है उस पर कानून बनाने का अधिकार राज्यसभा को है। आगे देखते हैं, विशिष्ट शक्ति में लोकसभा की एक और शक्ति है कि राष्ट्रीय आपात की समाप्ति लोकसभा के द्वारा ही की जा सकती है। वहीं अगर राज्यसभा की विशेष शक्ति की बात करें तो कहता है अनुच्छेद 312 के अंतर्गत राज्यसभा द्वारा नई अखिल भारतीय सेवा का निर्माण किया जा सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट, कई दफ़ा पूछा गया, ध्यान रखना इस बात को। क्लियर है। बात करें संसदीय प्रक्रिया की तो सत्र या अधिवेशन ये क्या है? संसद के द्वारा अपनी समस्त कार्यवाही का संपादन तीन सत्रों के माध्यम से किया जाता है, जिनमें से वर्ष में दो सत्र का चलना अनिवार्य है एवं दो सत्रों के बीच अधिकतम अंतराल छः माह का हो सकता है। मतलब ये भी आप ध्यान रखें कि दो सत्रों के बीच छः महीने से ज़्यादा का गैप नहीं हो सकता। क्लियर है। कुल तीन सत्र होते हैं जिनमें दो का चलना अनिवार्य है। देख लिया आप। बीएमडब्ल्यू बजट सत्र सबसे महत्वपूर्ण सत्र है। इसकी शुरुआत राष्ट्रपति के विशेष अभिभाषण से होती है। सवाल अगर हमसे पूछ ले निम्न में से किस सत्र की शुरुआत राष्ट्रपति के विशेष अभिभाषण से होती है तो बजट सत्र फरवरी मई के बीच ये चलता है। मानसून सत्र ध्यान रखें, मानसून जुलाई से सितंबर के बीच चलता है। मानसून से याद रखें जुलाई सितंबर में काफ़ी वर्षा होती है। नेक्स्ट है शीतकालीन सत्र नवंबर दिसंबर।
कहता है कि संसद के किसी भी सत्र को आहूत करने, उसका सत्रावसान करने, लोकसभा को विघटित करने की शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है। ध्यान रखिए, कई दफ़ा सवाल पूछा गया, अगर आपसे सवाल पूछ ले कि संसद सत्र का सत्रावसान करने का अधिकार, विघटित करने का अधिकार, आहूत करने का अधिकार ये किसे है, तो राष्ट्रपति को है। परंतु सत्र को स्थगित करने का अधिकार पीठासीन अधिकारी के पास होता है। ध्यान रखिएगा, स्थगित। बात करेंगे प्रश्नकाल की। देखिए तो ध्यान रखना है कि संसदीय कार्यवाही की शुरुआत प्रतिदिन प्रश्नकाल से होती है। संसदीय कार्यवाही की शुरुआत प्रतिदिन किससे होती है? प्रश्नकाल से होती है। इसका समय ग्यारह से बारह के बीच होता है और इसमें सदस्यों के द्वारा मंत्रियों से विभागीय संबंधी प्रश्न पूछे जाते हैं प्रश्नकाल में। वहीं अगर शून्यकाल की बात करें तो प्रश्नकाल के बाद का जो समय होता है जस्ट वो शून्यकाल कहलाता है। ये बारह से एक होता है। प्रश्नकाल ग्यारह से बारह और शून्यकाल बारह से एक। शून्यकाल में सदस्य जो हैं बिना पूर्व सूचना के, बिना किसी सूचना के प्रश्न पूछ लिए लेते हैं। और बात करें शून्यकाल तो कहता है ये भारत की देन है, उन्नीस सौ बासठ से भारत में प्रचलित है। बात करेंगे विधायी प्रक्रिया की। सरकारी विधेयक, देखिए सरकारी विधेयक केवल मंत्री के द्वारा रखा जाता है, जबकि गैर सरकारी विधेयक की बात करें तो किसी भी संसद सदस्य के द्वारा इसे रखा जा सकता है। और विधेयक की अगर बात करें तो यह तीन चरणों में गुजरता है। ये तीनों चरण आपको एग्जाम में पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। बात करें पहले चरण की तो इसमें क्या होता है, विधेयक जो है पटल पर रखा जाता है, फ्लोर पर, और इसमें विधेयक का क्या उद्देश्य है ये स्पष्ट किया जाता है। क्लियर है। दूसरे स्टेज की बात करें, द्वितीय चरण में विधेयक पर बहस, उसका जांच, संशोधन, राज्यों की राय इत्यादि ली जाती है। सवाल हमसे पूछा गया है कि किस चरण में विधेयक पर बहस होता है, तो ध्यान रखना है सेकंड स्टेज में। वहीं थर्ड स्टेज में विधेयक पर मतदान होता है, ध्यान रखिए। कहता है यदि विधेयक एक सदन से उपयुक्त तीनों चरणों को पार कर जाता है तो दूसरे सदन में विधेयक को फिर से इन्हीं तीनों चरणों से चरणों से गुजरना होता है। जैसे लोकसभा में ये तीनों चरण stage one, stage two, stage three pass हो जाए तो फिर ये राज्यसभा में जाएगा और फिर इसी स्टेज से उसको पास होना होगा। कहता है दोनों सदनों से पारित होकर विधेयक को अनुच्छेद 111 के अंतर्गत राष्ट्रपति की सहमति के लिए भेजा जाता है तथा राष्ट्रपति की अनुमति से ही विधेयक जो है ये अधिनियम का रूप ग्रहण करता है। ध्यान रखना है।
एक सौ ग्यारह कहता है धन विधेयक तथा संविधान संशोधन विधेयक पर राष्ट्रपति अनुमति देने हेतु बाध्य होता है, जबकि अन्य साधारण विधेयक को राष्ट्रपति महोदय एक बार पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है, लेकिन पुनर्विचार के पश्चात पारित विधेयक पर राष्ट्रपति जो है सहमति देने के लिए बाध्य होता है। देखिए दो बात हमें ध्यान में रखना है, क्या क्या? धन विधेयक और संविधान संशोधन विधेयक, इस पर जो है राष्ट्रपति सहमति देने के लिए बाध्य है। क्लियर है? इसके अलावा अन्य कोई भी विधेयक है, अन्य कोई भी विधेयक है, वो राष्ट्रपति क्या करता है, एक बार उसको अधिकार है कि उसको पुनर्विचार हेतु उसको लौटा दे। ठीक है, ये अन्य विधेयक है, साधारण विधेयक है, राष्ट्रपति महोदय के पास गया, राष्ट्रपति महोदय ने इसे पुनर्विचार हेतु लौटा दिया। फिर से ये राष्ट्रपति महोदय के पास गया तो इस बार राष्ट्रपति महोदय इस पर सहमति देने के लिए बाध्य है। प्रमुख अगर समितियों की बात करें तो ये है लोक लेखा समिति, ध्यान रखिए सबसे प्राचीन समिति है। भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के तहत उन्नीस सौ इक्कीस में इसका स्थापना किया गया। कुल इसमें देखिए बाईस सदस्य होते हैं, ध्यान रखना है, जिसमें कि पंद्रह लोकसभा से, सात राज्यसभा से होते हैं, इसलिए इसको लघु संसद भी कहा जाता है। बात करें इसकी कार्य की तो भारत सरकार के लेखाओं का परीक्षण करना तथा सीएजी नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट का परीक्षण करना होता है लोक लेखा समिति। बाईस सदस्य, पंद्रह लोकसभा, सात राज्यसभा से। नेक्स्ट जो महत्वपूर्ण समिति है ये है प्राकलन समिति, अनुमान समिति। उन्नीस सौ पचास में जॉन मथाई की सिफारिशों पर अनुमान समिति का गठन किया गया। ध्यान रखना है ये सबसे बड़ी संसदीय समिति होती है जिसमें कि तीस सदस्य होते हैं, सभी के सभी लोकसभा से ही होते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, क्लियर है। इसका कार्य की बात करें तो बजट अनुमान की जांच करना, प्रशासन के खर्चों को कम करने एवं कुशलता लाने हेतु सुझाव देना, और इसके जो अध्यक्ष मतलब सदस्य होते हैं उनकी नियुक्ति लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा की जाती है। इसको लोकलेखा समिति की जुड़वा बहन कहते हैं, आकलन या एस्टिमेट कमेटी को। बात कर लेंगे अध्यक्ष या स्पीकर की तो देखिए कहता है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद तिरानवे नाइन्टी थ्री, बहुत इंपॉर्टेंट नाइन्टी थ्री के अंतर्गत लोकसभा के पीठासीन अधिकारी के रूप में स्पीकर के पद का प्रावधान किया गया है। क्लियर है। स्पीकर अपना त्यागपत्र लोकसभा उपाध्यक्ष को देता है। लोकसभा के तत्कालीन सदस्यों के बहुमत के माध्यम से स्पीकर को उसके पद से हटाया जा सकता है, जिसकी सूचना जो है चौदह दिन पूर्व अध्यक्ष को देना आवश्यक है। ये ध्यान रखना है जरूर कि बहुमत के माध्यम से, साधारण नहीं बात हो रहा है, बहुमत के माध्यम से हटा सकते हैं।
कहता है लोकसभा अध्यक्ष का वेतन चार लाख रुपया है। स्पीकर की लोकसभा अध्यक्ष होने के नाते कोई शपथ नहीं होती, वह केवल लोकसभा का सदस्य होने के नाते शपथ ग्रहण करता है। इसके कार्यों की बात करें तो अनुच्छेद 110(3 के अंतर्गत धन विधेयक का निर्धारण लोकसभा अध्यक्ष करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे कहता है कि अनुच्छेद 118(4 के अंतर्गत संयुक्त बैठक की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है। ध्यान रखिएगा, संयुक्त बैठक बुलाया कौन? राष्ट्रपति 108 के तहत। कहता है दल बदल के आधार पर सदस्यों की निर्योग्यता का निर्धारण जो है कि उन सदस्य अयोग्य है या अयोग्य योग्य है या अयोग्य है, ये निर्धारण कौन करता है? स्पीकर, लोकसभा अध्यक्ष। आगे कहता है कि मत बराबर की स्थिति में स्पीकर जो है ये निर्णायक मत का प्रयोग कर सकता है, आर्टिकल हंड्रेड ई ध्यान रखना है। नेक्स्ट है प्रोटेम स्पीकर की बात करें तो देखिए राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा के आम चुनाव के पश्चात लोकसभा के वरिष्ठतम सदस्य को प्रोटेम स्पीकर के रूप में नियुक्त कर शपथ प्रदान की जाती है। इसका मुख्य कार्य क्या है कि नई लोकसभा के सदस्यों को शपथ दिलाना तथा लोकसभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता करना है। अध्यक्ष के चयन होने के साथ ही प्रोटेम स्पीकर का पद जो है स्वतः ही समाप्त हो जाता है। तो काफ़ी विस्तार से हम लोगों ने संसद को कवर किया, डिटेल में कवर किया है। बहुत सारे जो फैक्चुअल क्वेश्चन जो कि प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं किसी न किसी एग्जाम में, उन सभी को देखा। उम्मीद है आपका अच्छे से रिवीजन हुआ होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।